ध्यान दीजिएगा बोर्ड पे, पंद्रह सोलह से हर साल वो इंडिया के अंदर आ रहा है, तो पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह, सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, तो सर हर बार कितने टाइम के लिए आ रहा है ये? क्वेश्चन कहता है हर बार एक सौ, उससे पहले नेवर, कभी इंडिया आया ही नहीं हो। सर हमें डिटरमाइन करना है residential status इस साल के लिए। इस साल के लिए क्या कहता है sir, residential status current year के अंदर कम से कम कितने दिन होने चाहिए? एक सौ। करंट ईयर के अंदर जिस साल के लिए निकाला जा रहा है वन एटी, जो कि इसने कंप्लीट। अब एडिशनल पे आ जाओ, दूसरे कंडीशन पे आ जाओ, सेकंड कंडीशन चेक करते हैं सिक्सटी डेज, यस, और उसके साथ साथ कौन सा चेक करोगे? तीन सौ पैंसठ दिन लास्ट फोर ईयर में, तो पिछले चार सालों में तीन सौ पैंसठ दिन कंप्लीट। इसका मतलब sir basic condition number two complete कर दिया है। अब एडिशनल कंडीशन पे आते हैं। एडिशनल कंडीशन पहले तो सात सालों में तीन सात सौ, तो अगर हम सात साल काउंट करें इससे पिछले एक दो तीन चार पाँच, तो हो ही नहीं पा रहा, पाँच सौ छः सौ दिन ही हो पा रहे हैं। तो एडिशनल कंडीशन टू से तो वैसे एग्जिट हो गया। हाँ, एडिशनल कंडीशन नंबर वन कंप्लीट कर सकता है। अगर वो यहाँ रेजिडेंट हो गया ना, तो वो यहाँ भी रेजिडेंट होगा और यहाँ भी रेजिडेंट होगा, नहीं यहाँ नहीं होगा, सिर्फ एक ही बार होगा वो, ठीक है। अब आप बताइए इसका residential status क्या रखा जाए? उसने बेसिक कंडीशन तो कंप्लीट कर दिया, एडिशनल कंडीशन नंबर वन भी कंप्लीट नहीं करा, एडिशनल कंडीशन नंबर टू भी कंप्लीट नहीं करा, तो इसका residential status क्या हो जाएगा सर? एनओआर। क्लियर? चेक करें। अब दूसरे केस को पढ़ लेते हैं एक बार, फिर आंसर चेक करेंगे। Will your answer is different if he told his maternal grandmother was born in Karachi? तो यस, ये इंडियन ओरिजिन है, तो इसके लिए तो बेसिक कंडीशन नंबर टू नहीं है। कौन सा चेक करेंगे? सिर्फ वन ही करेंगे, तो वन तो कंप्लीट ही नहीं कर रहा सर। तो अगर दूसरे का आंसर बताएं तो दूसरे के हिसाब से आंसर क्या है? नॉन रेजिडेंट। समझ में आई बात आपको? देख लीजिए, जिसको जो डाउट है पूछ लीजिए। इसके आंसर को भी देख लो, कैसे पढ़ना है कैसे लिखना है। सर कैटेगरी वन के लिए देखिए क्या कहता है, कैटेगरी वन के लिए क्या कहता है।
Mister X assessment year 21-22, mister X satisfy second condition category number A, यानी because of he, he has been more than 60 days during the previous year and more than 365 days during the preceding relevant 4 year. ये सर डन हो गया। Category number B, although he satisfy first condition of category being resident or at least 2 out of 10 preceding year but failed to satisfy second condition 7 730 वाला नहीं कर पाया और मोर 7 सालों में, इसलिए actually he was in India only 630 days. पूरी डिटेल कहानी वही बता दिया इसने। He shall resident but not ordinary resident, मतलब एन ओ आर, ये कंडीशन। क्वेश्चन नंबर 2 का answer, it happen to be in case Indian origin X was not parents in India at least 182 days and therefore he would be non resident, इसलिए ये क्या बन जाएगा, नॉन रेजिडेंट। तो ये कहानी यहाँ पे लिखी गई है जो कि मैंने आपको समझा दिया। सेकंड वाला फिर से अपीयर देख लो, it appear to be a case of Indian origin. जो सेकंड केस है वो इंडियन ओरिजिन का केस है। X was not present in India, X जो है वो इंडिया में रहा ही नहीं 182 दिन के लिए, therefore he would non resident for assessment year 21-22। समझे बात, क्लियर? अब एक क्वेश्चन आपको करना होगा, चलिए एक क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। दो तीन क्वेश्चन मैंने कर दिए हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ ये आपको दिया जाएगा, क्वेश्चन फिफ्थ मान के चलो टेस्ट है ये, मैं क्वेश्चन समझा दूँगा, करना आपने। कहता है एक्स बॉर्न इन दिल्ली 1992 में, लेटर ही मैरिड कनाडा चला गया 2005 में, तो दिल्ली में बॉर्न हुआ उससे पहले। Took citizenship of the country 2007 में कनाडा का सिटीजनशिप हो गया। His parents were born in Pakistan 1946 में, तो अनडिवाइडेड इंडिया से पहले ही है। He come to India visit 182 days during the previous year 2020-21 में। Prior that he had been coming to India visit 115 दिन हर साल के लिए आया करता है। सिंस 2013-14 से वो हर साल लगातार 115 दिन के लिए आ रहा है। फाइंड करिए उसका residential status असेसमेंट ईयर 21-22।
यानी आपको निकालना है 20 और फटाफट से इसको सॉल्व करके दिखाइए। पीडीएफ आज ही मिल जाएगी आपको, आज या कल सुबह 10 बजे तक अपलोड हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन थोड़ा नीचे कर देते हैं, ये लाइन वगैरह भी हटा दिया जाए।